नमस्कार आप देख रहें सिल्क टीवी और मैं हूँ आपके साथ विचता घोश किसान आंदोलन अपना केवल पंजाब, हरियाना और दिल्ली तक से मटके रह गया है बल्कि अब ये आंदोलन बहुत तेजी से अनराजियों में भी बढ़ रहा है एक तरफ जहां किसान के इन सरकार द्वारा लागू किये गए तीनों नए क्रिशी कानूनों की वापसी की मांग कर रहे है और क्रिशी कानूनों की वापसी के सवाल पर सरकार से सिर्फ हा या ना में जवाब चाते है वहीं दूसरी तरफ सरकार है जो बीच का रास्ता निकालने का किसानों को आफर कर रही है लेकिन किसान अपनी मांग से टस्क से मस होने को तयार नहीं है इसी को लेकर किसान यूनियन के आवाहन पर मंगलवार को भारत बंद का आवाहन किया गया जिसे कॉंग्रेस और वामपत्ती दलों के अलाबा सवी विपक्षी दलों का भी समर्थन प्राप्त है देश भर में किसान आंदोलन के समर्थन में आए दिन धर्ना प्रदर्शन का दौर जारी है खासकर वामपत्ती दल और तमाम ट्रेड यूनियन किसान कानून के विरोध में सड़कों पर आंदोलन रत है हलाकि किसानों को मनाने के लिए सरकार की ओर से किसानों के बीच पांच दौर की वारता भी हो चुकी है जो अब तक बे नतीजा रही जबकि छटे दौर की वारता में 9 दिसमबर को कृषी मंत्री समेथ भरत सरकार के कई मंत्री किसानों से बात करेंगे ऐसे में जहां सरकार किसानों को नए क्रिशी कानून के फाइदे समझा कर वारता पर विराम लाकाने और बीच का रास्ता निकालने में लगी है वहीं किसान सरकार के साथ होने वाली वार्ता पर अब भी सवाल खड़े कर रहे हैं जबकि विपक्ष किसानों को बर्गला कर अपनी राजनीती के रोटी सेक रहे हैं आपको बता दे साल 2013-14 में कॉंग्रेस शाषित राज्यों में ततकाली न्यूपीय सरकार ने कई ऐसे प्रावधान नाई थे जो वर्तामान के क्रिशी कानूनों में शामिल है और 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान कॉंग्रेस ने अपने चुनावी घोशना पत्र में किसानों से इन ही जैसे कानून को लागू करने का वादा किया था लेकिन अब भाजपा शाषित नेतरित वाली के इन सरकार ने जब नए क्रिशी कानून में उन्हीं वादों को लागू कर दिया तो विपक्ष उसे किसान विरोधी बता रहे हैं अब ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि को आंदोलन की आग में जोकना कहां तक जायज है इस खबर में बस इतना ही देखते रहे हैं सिर्टी भी